कलर करेक्टर सीखने की ज़रूरत इसीलिए है, अगर आपको अच्छा Makeup artist बनना है तो सीखना होगा। अगर आपको कलर करेक्टर अच्छी तरह नहीं आता, आप कहीं भी मेकअप करने जाते हो, आपके पैसे तो नहीं मिलेंगे, साथ में दो चार गाली बोनस में जरूर मिलेंगे। वीडियो को पूरी तरह देखें, पूरी तरह सीखे और घर में बहुत सारा प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करने के बाद मुझे फोटो भेजना है, नहीं तो दीदी तुमको डांट लगाएगी। आप इंस्टाग्राम में मुझे अपने जो पिक्चर्स है, वीडियो है, शेयर कर सकते। जब भी, भी आप कलर करेक्टर का पैलेट लेते हो उसमें बहुत सारे कलर रहते हैं। कंसीलर पैलेट में दो तीन कलर आपको कलर करेक्टर मिल जाता है, तो कंफ्यूज होता है इन कलर का क्या करें। अगर आप मेकअप कलर करेक्टर सीख रहे हो या आप कलर की कलर थ्योरी सीख रहे हो तो ये सब जानने के लिए आपको बने रहना होगा मेरे वीडियो में। आप सभी का स्वागत है। आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो, अगर पहले से ही देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो फुल तक देखें और लास्ट में मतलब लाइक बटन करना, कमेंट करना और कोई भी आपका फ्रेंड या दीदी बहन जो भी फैमिली में या फ्रेंड सर्कल में जो भी मेकअप सीख रहा है उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करना ताकि उनका कलर करेक्टर या कलर थ्योरी पूरा का पूरा हो सके। कलर करेक्टिंग क्या है? जो आपके स्किन में डार्क स्पॉट होते हैं, रेडनेस होता है, रैशेज होता है, डार्क सर्कल्स होते हैं या किसी के दाग धब्बे होते हैं, उन दाग धब्बों को मिनिमाइज़ करना मतलब कम करके अपने नॉर्मल skin tone में लाने के लिए हम जो भी कलर प्रयोग करेंगे उसको कलर करेक्टिंग बोलते हैं। आपके पास होना चाहिए कलर व्हील। हाँ, जब भी, भी आप मेकअप सीख रहे हो कलर व्हील आप गूगल में सर्च करोगे तो ये सबको बहुत सारे कलर व्हील्स दिख जाएंगे। जैसे किसी के काले धब्बे है, किसी के ब्लू धब्बे है, किसी के पर्पल है, किसी के रेड है, को ढकना है या दाग धब्बे ऐसे कलर के उनको ढकना है, तो उसके लिए आपको सिंपल सा सिद्धांत है कलर करेक्टर में आपको लेना होगा कलर व्हील। कलर व्हील में जैसे कि काले धब्बे या ब्लू धब्बे उसके अपोजिट का कलर आपको लेना होगा। वैसे आपका रेड कलर है, रे, रेडनेस के रेड पैचेज है, किसी को मतलब एलर्जिक स्किन है तो या पिंपल है, ग्रीन कलर। आप देखिए कलर व्हील में देखिए अपोजिट में रेड के अपोजिट में क्या है, ग्रीन है, है कि नहीं है, आपने देख लिया होगा। आप अपने पास भी एक कलर व्हील जो है डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो प्रिंट करके रख लीजिए अपने मेकअप के किट में। कलर करेक्टिंग भी है और फुल कवरेज कंसीलर और फाउंडेशन है, तो कलर करेक्टिंग की क्या ज़रूरत है, लेकिन ऑब्वियसली ज़रूरत होती है। आप डायरेक्टली किसी भी पैचेस पे या किसी भी दाग धब्बे पे आप डायरेक्टली कंसीलर या फाउंडेशन लगाते हो तो वो थोड़ा बहुत कलर मतलब छोड़ता है। ओके, मतलब जैसे कि आपका मतलब जो पिगमेंटेशन है वो पिगमेंटेशन लाइटली दिखेगा, लेकिन आप सही तरीके से कलर करेक्ट करते हो तो पूरा दाग धब्बे, डार्क सर्कल ये सब अच्छी तरह ढक जाएगा, दाग धब्बे पूरी तरह कवर नहीं होते। ओके, लेकिन ये क्या करता है, आपके जो भी पिगमेंट है या डार्क सर्कल है उनको न्यूट्रलाइज करता है, आपने मतलब दूसरे जो स्किन है, जो प्लेन स्किन है उस तरफ लाने की कोशिश करता है। आप जब भी, भी उसके ऊपर का फाउंडेशन या कंसीलर लगाते हैं तो वो न्यूट्रलाइज होके एक जैसा स्किन दिखता है। अगर डायरेक्टली आप कंसीलर लगाओगे किसी भी दाग धब्बे पे या कुछ देर के बाद ही सही, वो थोड़ा बहुत लाइटली दिखना शुरू हो जाता है। देखने को मिलेगा हमें कलर करेक्टिंग कभी भी कवरेज नहीं देता है, लेकिन कंसीलर जो है वो कवरेज देता है। हम जो भी अप, अपना कलर है, मतलब जो अपने डार्क स्पॉट है, डार्क सर्कल है, उनको न्यूट्रलाइज करने, उनको हल्का करने के लिए हम कलर करेक्टर यूज कर रहे हैं। होगा पिगमेंट रहता है वो हाईली पिगमेंट रहता है, मतलब जो भी कलर यूज किया जाता है वो हाईली किया होता है। कभी भी आप प्रयोग करने से पहले मतलब ब्रश से नहीं लगाना है, डैप करके लगाए और एकदम कम क्वांटिटी में लगाए, ज़्यादा कलर। जैसे कि आप मैं बोलती हूँ आपको डार्क सर्कल है, ओके, डार्क सर्कल में आप येलो कलर लगाते हो, येलो कलर ज़्यादा हो जाएगा, उसके ऊपर कंसीलर लगाओगे तो कंसीलर के साथ वो मैच होके मतलब मिक्स होके ऊपर दिखना शुरू होगा, ताकि आपका मेकअप येलोइश दिखेगा। तो इसीलिए कभी भी आप कलर करेक्टिंग करते हो तो लाइटली लेके उसको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करें, ना कि कलर करेक्टर से ढकने की कोशिश कभी भी नहीं करना है। मतलब मोस्टली छः कलर होते हैं। ये कौन सा कलर करेक्टर हम प्रयोग करेंगे? ऑरेंज कलर जाता है दाग धब्बे डार्क सर्कल कम करने के लिए, जिसकी skin tone medium to dark है, मतलब एकदम गोरे लोग का डार्क सर्कल ढकने के लिए हम ऑरेंज कलर करेक्टर नहीं प्रयोग करना है। पीच कलर करेक्टर है, ये किस में जाएगा? जिसकी स्किन, ये भी डार्क सर्कल की जगह ही काम करता है, ये भी ऑरेंज कलर करेक्टर की तरह ही काम करता है, लेकिन ये जो अंडरटोन जिसकी स्किन टोन है medium to fair, fair to medium जिसकी है, उनके लिए प्रयोग किया जाएगा। हमने ऑरेंज किसके लिए बोला था? मीडियम टू डार्क, और ये जो पीच है वो किसके लिए बोल रही हूँ मैं? फेयर टू मीडियम है, उनके लिए हम पीच कलर का प्रयोग करेंगे कलर करेक्टर करने के लिए। समझ गए अच्छी तरह? तो जो भी कलर व्हील आपके पास है वो लीजिए, नहीं तो एक कलर व्हील डाउनलोड कर लीजिए, फोटो आपको मिल जाएंगे। आप जो जितने भी मतलब अपने हाथों में एक एक कलर लगाइए, उनको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करें, उसके ऊपर कंसीलर और फाउंडेशन करके। अगर आप ऐसा करते हो, शॉर्ट्स वीडियो बनाइए और फोटो भी खींच के आप didi international में भेज सकते हो इंस्टाग्राम और फेसबुक में मैसेज करके, ताकि अगर आपका कलर करेक्टर का तरीका सही है, मैं आपके वीडियो अपने इंस्टाग्राम में पोस्ट करूंगी। चाहिए तो आप शॉर्ट्स वीडियो में भी मैं पोस्ट कर दूंगी। दूसरा कलर आता है ग्रीन कलर। ग्रीन कलर उसी के लिए प्रयोग करना है। आपने कलर व्हील में देख लिया होगा, कलर व्हील के सामने मतलब रेड कलर है। अगर किसी के भी स्किन में रेड पैचेज है, सेंसिटिव स्किन है, पिंपल हुए, मुहासे हुए, खाज खुजली होते, एलर्जिक स्किन है, रेडिश रेडिश स्किन है, उनके लिए आपको प्रयोग करना है green colour. Green colour lightly प्रयोग करके उसके ऊपर कंसीलर करना है, कंसील करना है। ऐसे करने से आपके जो भी लाल दाग धब्बे वो खत्म हो जाएंगे और मेकअप एकदम फैबुलस दिखेगा। कलर है येलो कलर, जो पीला कलर दिख रहा होगा, लाइटली पीला, एकदम हल्दी जैसा पीला वाला नहीं है, लाइटली पीला दिख रहा होगा आपका कलर करेक्टर टूल में या कंसीलर पैलेट में कहीं जगह एक जगह तो कहीं ना कहीं रहता है। जैसे कि इनमें सारे देखिए आपको फोटो दिख रहे होंगे नीचे, इनमें से येलो का किस चीज़ का काम है। आप कलर व्हील उठाइए, येलो के सामने कौन सा कलर है, ब्लू पर्पल, येलो के जितने भी शेड है उसके सामने ब्लू पर्पल, ब्लू के फैमिली है, है ना। तो ये मतलब काम आता है फेयर स्किन के लिए, एकदम फेयर स्किन है और उनके जो डार्क सर्कल है लाइटिश ब्लू है, लाइटिश पर्पल टाइप में है, उनके लिए हमें प्रयोग करना है येलो कलर, ना कि ऑरेंज कलर। अगर ऐसा करोगे तो फेयर लोगों का भी डार्क सर्कल जो भी ढकना है, वेन्स वगैरह, वो भी कम कर सकते हो। अभी लास्ट कलर है लेवेंडर कलर, दिखा होगा पर्पल कलर का, लाइट लाइट पर्पल कलर का एक शेड अपना हमारे कलर करेक्टर में रहता है। लेकिन इसका प्रयोग क्या है? इसका प्रयोग है आसानी से। जिसका स्किन बहुत फेयर है, एकदम गोरे गोरे है, फॉरेनर दिखते हैं, कश्मीरी दिखते हैं, हमारे उत्तराखंड के लोग हो गए, हिमाचल के लोग हो गए, वो लोग एकदम फेयर रहते हैं। अभी तो पं, पंजाब साइड में भी रहते हैं, हर जगह है, अभी तो फैल गए पूरा जगह, हर जगह फेयर लोग पहुँच गए हैं। तो उनकी मतलब जो एकदम फेयर स्किन है, उनकी जो डार्क सर्कल है ना, डार्क नहीं रहती, उनकी डार्क सर्कल में होता है येलो कलर। मतलब जब वो डार्क हो जाते हैं, मतलब उनके डार्क सर्कल होना शुरू होते हैं, तो उनके जो डार्क सर्कल है येलोइश होते हैं। ओके, तो येलोइश के लिए हमें यूज़ करना है लेवेंडर कलर, फैमिली ब्लू की जो फैमिली का कलर है वो कलर प्रयोग करना है। तो ये करने से आपके जो भी उनके येलोइश पना चली जाएगी। और किसी को टैनिंग, एकदम फेयर लोग या फेयर लोग जब टैनिंग होते हैं तो हमारे जैसे काले नहीं पड़ते, वो पड़ते हैं येलोइश, वो पीला हो जाता है उन, उनका जो स्किन है ना, माथे पे वगैरह। तो उसमें लाइटली आप लेवेंडर कलर प्रयोग करके कंसील करते हो तो एकदम फैबुलस मेकअप होगा, एकदम शानदार मेकअप होगा। ओके, तो आज हो गया कलर करेक्टर के कौन से कलर कौन से skin tone के लिए जाएगा, आपने समझ लिया होगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, मैं कोई भी कलर करेक्टर लगा रही हूँ लेकिन उनके जो दाग धब्बे नहीं मिट रहे, तो ऐसा कब होता है, जबकि उनकी जो पिगमेंट है या उनकी जो डार्क सर्कल है एकदम लाइटली है, आप डायरेक्टली कलर करेक्टर से कलर ले रहे हो, तो उसके लिए आप थोड़ा बहुत कंसीलर डाल के उनको डाइल्यूट कर सकते हो। कलर करेक्टर कब करना है, कलर करेक्टर कब करना है आपको, मतलब मॉइस्चराइज़र हो गया, प्राइमर हो गया, प्राइमर के पाँच छः मिनट के बाद, मतलब प्राइमर सेट होने के बाद आपको कलर करेक्टिंग करना है। कलर करेक्टिंग को करने के बाद आप कंसीलर फाउंडेशन करके अपना मेकअप शुरू कर सकते हो। और ऐसे जो कलर करेक्ट, अगर आपके पास मैट आई शेडो है, मतलब जो शिमरी नहीं है, उन आई शेडो में थोड़ा बहुत कंसीलर मिक्स करके भी आप अपना खुद का कलर करेक्टिंग किट बना सकते हो। तो ये था आज का बोनस टिप। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, फॉलो कमेंट जो करना है करिए। और जो भी आपको मतलब पूछना है, कुछ क्वेश्चन है, ज़रूर कमेंट करें, हम कवर करेंगे आपके कमेंट्स दूसरे वीडियो में। Thank you friends, thank you, bye bye, have a lovely day.